harharmahadev. आज शिवरात्रि का पावन पर्व है और आप सबको शिवरात्रि की बहुत बहुत बधाई हो। कहा जाता है कि आज के दिन भगवान शिव का माँ पार्वती से विवाह हुआ, लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि आज के दिन भगवान ने समुद्र मंथन से निकले पॉइजन यानी विष को पूरी दुनिया को बचाने के लिए उस जहर को अपने कंठ, अपने गले में धारण किया ताकि सारी दुनिया इस विष, इस पॉइजन, इस जहर से बच सके। कुछ भी बिलीव हो, कुछ भी मानना हो, लेकिन एक बात तो सही है कि ये महाशिवरात्रि का पर्व आता है फाल्गुन कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को। Mahadev को एक हजार आठ, वन थाउजेंड एट नाम से बुलाया जाता है, ऐसा लिखा है शिव पुराण में। कभी आपने सोचा कि Mahadev सबसे अलग क्यों हैं? जग करता, जग हरता, जग पालन करता, बहुत ही अद्भुत हैं। उमापति Mahadev जहां एक तरफ तपस्वी हैं, वहीं दूसरी तरफ परिवार के साथ भी रहते हैं। भोले भंडारी के चेहरे पर एक भोलेपन का तेज है, वहीं जब गुस्सा आता है तो उनका तांडव रूप भी देखने को मिलता है। जहां एक तरफ देवों के देव Mahadev कहलाए जाते हैं क्योंकि देवता उनको पूजते हैं, वहीं दूसरी तरफ दानव यानी डेमन्स एंड नेगेटिव एनर्जी भी उनको पूजती है। जरा ध्यान से सोचिए कि भगवान ये सर्पों की माला, चांद, गंगा, कमंडल, त्रिशूल, टाइगर स्किन कपड़ों पहने ये क्यों करते हैं? क्या इसके पीछे की कहानी है? चलिए थोड़ा बहुत जानने की कोशिश करते हैं। केश में धारण करते हैं माँ गंगा को ताकि हम सबों के पाप धुल सकें। जी हाँ, गंगा मैया में स्नान करने से, बाथ लेने से, कहते हैं दक्ष प्रजापति की कर्स यानी शाप से बचने के लिए भगवान ने चांद को अपने केश में स्थान दिया।
कुछ का मानना है कि द क्रेसेंट मून, वर्धमान चांद, on Lord Shiva's head signifies his control over time. He wears snakes around his neck. Snake represents ahankar, ego, ghamand. Shiva uses the ahankar as an ornament. भगवान सर्प की माला को, सांप को एक आभूषण की तरह पहनते हैं, क्योंकि उनका कहना है कि ईगो की उनके शरीर में कोई जगह नहीं है। भगवान को त्रिनेत्री भगवान भी कहा जाता है। His right eye is believed to be the sun, the left eye is the moon and his third eye represents fire. कहते हैं कि कामदेव को भस्म करने के लिए भगवान शिव ने तीसरी आंख का इस्तेमाल किया। ये थर्ड आई, ये तीसरी आंख हम सबके पास है। जब भी आप कुछ गलत करने लगते हैं तो आपको अंदर से एक आवाज आती है जो कहती है कि आप गलत कर रहे हैं। वो हमें संकट से बचाती है, लेकिन हम ही इतने इग्नोरेंट हैं कि उसको पहचानते नहीं और उस थर्ड आई की जो आवाज है उसको इग्नोर करके बुरे कर्म करते हैं। तो please listen to that third eye because we all have it. आप जानते हैं कि शिव जी को महाकाल, गॉड ऑफ डेथ क्यों कहा जाता है? Why he wears the garland of skulls, मुंडमाला क्यों पहनते हैं और शमशान में मेडिटेशन करते हैं? Because the actual action of soul liberating from the body happens there. जिन जिन जानवरों से हम डरते हैं, बिच्छू हैं, सांप हैं, क्रैब है, केकड़े, इन सब से जो हम डरते हैं, इन सबको अपनी शरण में लिया है हमारे भगवान पशुपतिनाथ जी ने। आप तो जानते हैं उन्हें भोले भंडारी क्यों कहा जाता है, क्योंकि वो सच्चे मन से की हुई थोड़ी सी ही पूजा और प्रार्थना से खुश हो जाते हैं। तो आप सबको एक बार फिर महाशिवरात्रि की बहुत बहुत बधाई हो। ये हमारी एक छोटी सी कोशिश रही है आपके साथ ये पावन पर्व मनाने की। अगर हमसे कोई गलती हो गई हो तो हम आपसे हाथ जोड़कर क्षमा मांगते हैं। अगर आपको ये शो, ये प्रोग्राम पसंद आया तो आप अपने कमेंट्स जरूर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने सब साथियों से, अपने फ्रेंड्स से, अपने फैमिली मेंबर्स से। आपको एक बार फिर महाशिवरात्रि की बधाई हो। harharmahadev.